साल 2024 के Paris ओलंपिक में एक नाम जो ऑलमोस्ट हर वक्त कंट्रोवर्सी के आसपास ही हमें सुनने को मिला, वो था imane khelif को लेके। जो सबसे बड़ा सवाल था imane khelif को लेके वो यही था कि आखिर में imane khelif महिला है या पुरुष। लेकिन अब कुछ मीडिया रिपोर्ट्स आ रहे हैं जहां पे इनका साल 2023 का एक मेडिकल रिपोर्ट सामने आ रहा, जिसके हिसाब से imane khelif महिला नहीं पुरुष है। इसके पहले इन्होंने जितने भी अपने इवेंट्स खेले थे, इन सभी में ये अपने आप को एज एन फीमेल ही बताए हैं। और जहां तक बात किया जाए Paris ओलंपिक 2024 के बारे में, तो यहाँ पे इनको 66 केजी कैटेगरी में, यानी कि ये बॉक्सिंग खेलती है, तो इनको यहाँ पे गोल्ड मिला। तो जब भी आप इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे खेलते हैं और अगर आपको मेडल मिलता है तो फिर मीडिया हाईलाइट्स भी काफी होते हैं। और जहां तक बात किया जाए imane khelif का जेंडर को लेके, तो ऑलमोस्ट ये जो सवाल है ये कई एक सालों से ये सवाल इनके आसपास घूम रहा। ये जो फोटो आप देख रहे हैं ये इसी साल का Paris ओलंपिक का एक मैच का फोटो है, जहां पे imane khelif के अगेंस्ट इटालियन बॉक्सर रहती है जिनका नाम रहता है एंजेलिना। एंजेलिना महज 46 सेकंड्स में ही रिंग से वो बाहर निकल जाती है और एज पर मीडिया रिपोर्ट्स इनका नाक भी टूट जाता है महज 46 सेकंड्स में ही। और जब इनसे मीडिया वाले बात करते हैं तो इनका एक ऑफिशियल स्टेटमेंट काफी वायरल हो जाता है, जहां पे इनका कहना होता है कि जिस तरीके से imane khelif इनको मारी है या जिस फोर्स का इस्तेमाल किया गया था, उतना जोरदार मुक्का इनको आज तक नहीं लगा। और ये जो स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया गया है या इस, या इससे जो मिलता जुलता स्टेटमेंट है, यानी कि imane khelif का जो बॉक्सिंग का स्पीड है या जिस तरीके से वो फोर्स जनरेट करती है या करता है, ये पॉसिबिलिटीज काफी कम बनता है कि एक फीमेल बॉक्सर इस तरीके का फोर्स जनरेट कर पाए, क्योंकि मेल और फीमेल का दोनों का जो बॉडी का शेप एंड साइज या और भी बहुत सारे चीज होते हैं वो अलग होते हैं। तो मोर और लेस अगर आप इसको बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो imane khelif का क्या जेंडर है इसको लेके हर वक्त सवाल बना रहा। साल 2023 में न्यू दिल्ली में वर्ल्ड चैंपियनशिप होता है, जहां पे इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है क्योंकि इनके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल जितना होना चाहिए उससे अधिक रहता है। और इसके अलावा भी और भी बहुत सारे इवेंट्स ऐसे हुए हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जहां पे जो इनके ओपोनेंट्स थे उनके द्वारा भी इनके जेंडर के ऊपर सवाल उठाया गया था। लेकिन क्योंकि आप Paris ओलंपिक खेलते हैं और वहां पे आपको गोल्ड मिल जाता है तो इसीलिए जो मामला होता है वो और सब समय से काफी अलग हो जाता है। imane khelif जब Paris ओलंपिक में इटालियन बॉक्सर को महज 46 सेकंड्स में जब वो हराती है तो उसके बाद और भी काफी कंट्रोवर्सी मचता है, जिसके बाद जॉर्जिया मेलोनी का भी स्टेटमेंट आता है और साथ में डोनाल्ड ट्रंप का भी स्टेटमेंट आता है। और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने imane khelif के जेंडर के ऊपर सवाल उठाया। So as per media report जो मेडिकल डॉक्यूमेंट लीक हुए हैं उसके हिसाब से बताया गया है कि imane khelif जब पैदा हुई थी तो इनके बॉडी का जो फीचर्स था वो एक फीमेल से मिलता था, लेकिन जैसे ही ये बड़ी हुई वैसे ही इनके बॉडी का जो फीमेल फीचर्स था वो डिसअपियर होके बहुत हद तक एक मेल का जो फीचर्स होता है वो आ गया। लेकिन साथ में यहाँ पे एक बात और भी मैं जोड़ना चाहूंगा कि इनके बॉडी का जो फीचर्स है वो ना ही तो एग्जैक्टली एक फीमेल से मिलता है, ना ही तो एग्जैक्टली ये एक मेल से मिलता है। और इनके बॉडी में जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो बहुत हद तक ये संकेत करते हैं कि ये एक मेल है। और इसी मेडिकल रिपोर्ट के हिसाब से ये क्रोमोसोमल टेस्ट से भी गुजरती है, जिससे ये कंफर्म हो जाता है कि इनके बॉडी में XY karyotype chromosome है। तो अगर आप इस चीज को बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहेंगे तो एज पर जो मेडिकल रिपोर्ट सजेस्ट कर रहा उसके हिसाब से इनके बॉडी के जो लक्षण है वो बहुत हद तक एक मेल से मिलता है और शायद इसीलिए ये जो पावर जनरेट कर पाती है वो एक मेल के बराबर होता है। और जहां तक बात किया जाए कि डॉक्टर्स का क्या कहना है इस मामले में या इस डिसऑर्डर को लेके, तो जो डॉक्टर्स है उनका ये कहना है कि ये हो सकता है कि इनके जो माता पिता हैं वो आपस में या क्लोज कोई रिलेटिव हैं। तो ऐसा देखा जाता है कि जब क्लोज रिलेटिव में शादी होती है तो उसके बाद जो बच्चे होते हैं उसमें बहुत सारे डिसऑर्डर्स होते हैं। तो ये तो रहा एक हिस्सा जो मेडिकल रिपोर्ट से हमें मालूम पड़ता है। अब शायद जो सबसे बड़ा सवाल हमारे दिमाग में आ सकता है कि आखिर में इनको जो ओलंपिक में गोल्ड मेडल मिला था उसका क्या, तो इसके बारे में अब तक कोई भी जानकारी हमारे सामने नहीं है कि फेडरेशन का क्या फैसला आने वाला है। और वैसे भी ये जो मेडिकल रिपोर्ट है ये एज पर मीडिया रिपोर्ट से आ रहे हैं। तो जब भी किसी का मेडल वापस लिया जाता है तो उसके पीछे एक बहुत ही थॉरो इन्वेस्टिगेशन होता है और इस केस में बहुत ही थॉरो मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पे मैं एक बात और रखना चाहूंगा कि हो सके imane khelif मेल हो या फीमेल, ये तो खैर अब थॉरो मेडिकल एग्जामिनेशन के बाद ही मालूम पड़ेगा, लेकिन इस चीज से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि ओलंपिक में अपने आप को क्वालिफाई करवाना ही बहुत बड़ी बात हो जाती है और किसी भी तरीके से अगर आप वहां पे मेडल जीतते हैं तो फिर उसका कहना ही क्या है। और जहां तक बात किया जाए imane khelif का फैमिली बैकग्राउंड के बारे में, तो ये इतनी फाइनेंशियली साउंड घर से नहीं आती है और इनिशियल डेज में ये फुटबॉल खेला करती थी और उसके बाद जब ये बॉक्सिंग खेलना शुरू की तो अर्ली डेज में जैसे कि नॉर्मल घरों में होता है कि फैमिली का सपोर्ट नहीं होता है, फाइनेंशियल कंडीशन क्योंकि अच्छा नहीं था, तो और भी आपको फैमिली का सपोर्ट नहीं मिलता है। तो जब तक कि ये कंफर्म ना हो जाए कि imane khelif एक मेल है, तब तक हमें इन्हें बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.